आर्पी ग्रूप टेख चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे जो रइट के लगा बटन आ रहा है सब्सक्राइब लखा हुआ उसके बाद बराबर बेल आइकन जो आ रहा है वहां पे एक बार किलिक करेंगे उसके बाद ऑल उप्सन पर किल्क करेंगे यह यह थी आप कोर्णा चाहते हैं तो आप हमारे इंटूर जॉइन कर सकते हैं जो आने में असमर्त हैं वह ओनलाइन भी सीख सकते हैं तो देखिए आपको देख सकते हम जो आपको practically को रहे बताया है उतिक हर नहीं सबूस्ती है ओद अबस्ति पाँ सांटेंगेंहें हैं कि यह थिलावल आन्जरग की जश्री रहे हैं आपको जो जो आप सीक रहे हैं अब यो कि चिपलेएविल स्चान Boss जाल रहे है यह समझ में आए खरी आपको थार दिन हुए है तो आपके पास में चार्जिंग का फोल्ट है इसको ठीक कर सकते हैं तो इसको ठीक करने के लिए चलिए आप ठीक करेंगे और इससे ठीक करने इस पहले आप यह बता ये बंटायत ड़ियंए कुध सबसे पहले की बैटरी के कनेक्टर पर रेडिंग कित्नी आनी चाहिए बैटरी के कनेक्टर पर हमाई रेडिंग आनी चाहिए यह इतना reading हमें मिलता है यह reading हमें कहा से आती है जो सकता है या कोई IC भी खराब हो सकते है जहां से लाइन रीडिंग है जो आती है तो आपके पास में एक यह मतरवोड है तो इसमें आप सबसे पहले की कूल टेस्टिंग करके दिखाएंगे कि सबसे पहले आप बैटरी कनेक्टर पर चेक करेंगे कि कि इतनी रिडिंग है मिल रही है हमें अच्छ हह ठीक है रिडिंग यहाँ पर है जो आपने बताई था थीम्दों से उटने ही बीच में मिल रहिए अब जो मारा चार्जिंग जयके उसके प्लस पर रिडिंग चेक करोगे यहां फे यदिंग हमें आ रहे है आप इसमाप यहां पाल्ट किया है कि इसमें battery connector बोल्टेज नहीं आ रहे हैं यही problem में न तो यह बैटरी हमें अब होड दिख करेंगे तो हिसाज करने के लिए आप मेल्टिमूर को कहां लगाएंगे इससे लगाने के बाद इसमें आप चारजल लगाएंगे तो दोज्वन यदि आप ठ्रेक्टिकली कोर्स करना चाहते हैं तो आप हमारा इंस्ट्री जॉइन कर सकते हैं थो यहां पर सबस्कारिब बैटरी कप्नेक्टर पर गोंब चेक कि बेटरी कनेक्टरी करेंगें बैटरी कनेक्टर में यहां पर कोई भी बटे कहिए हमें नहीं मिल्दा तो यह हमारा फोल्ड में लाइन सहे वी आपको charging jack पर voltage छेक करेंगे एक फिर कहीं भी नहीं आ चर्ञडिंग जेक कापिनिंट चर्म करेंगे क्या है मने जाए लाएं नहीं आप यह टो इस कंडिसन में आप करेंगे इसके पहले जैप कॉम चेक करेंगे जैक सही लगा रहा है यह पर रीडिंग आ रही सी वह उससे सोल्ड है यह नहीं है तो आप चलिए से चेक करो इसमें जेक निकालके जो इसकी पिन है पलस वाली देखिए यहां पर देख सकते हैं कि क्या condition है देखिए माइग्रेस्कोब में भी दिखाते हैं आपको जो है देखिए हम आपको नजदी किसे दिखाने की कोशिस करेंगे यह पिन जो है इसकी किसी ने रिपेर किया है तो इस तरीके से डेमेज कर दिए ठीक है अब इस फिन को हम यहां पर थोड़ा इसको करेंगे तोड़ा इससे पहले ट्वीजर से आपकिसी बिलेट से इसको सीधा करेंगे और हो सकता है यह चार्जिंग जैक भी खराब हो लेकिन पहले इसको ठीक करके देखते हैं परोई से सही से हुआ है थोड़ा सीधा अब यहां पर आपको हुआ है हो गया सोल्ड देखो ज़रा सही से देखे सोल्ड हो चुगा है हुआ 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 है ठीक है सोल्ड हो गया अब आप यहां पर फिर से चार्दल लगा के तो की देखो तो हें पल्त वसमें कुछ नहीं था लेकिन ये किसी ने टीड़ागद की सिर्भियों ने आप है कि आप को जो है अपर चेक करेंगे चार्जिंद पर सबस्ब पहले जार्जिंद जए कि देखिए अपर देख सके देखिए किया पर जो आले हैं और फाइब बोल्ट जाए अब है यहाप आ रहा यही आ रहा था ला अब है अब यह ठीक लग रहा है प्रोल तो आप disability पर च्क कर्या लोट मैं व suspर एक्राइज तो बादवी 555 पर यह लोट्फ वह इसमें कमान में नहीं आया ठाइज Yugosl ठीक है ना तो आप यहां पर जो आप आपिस से एक बार इंच तीनों चारा पिनों को आइरन से सोल्ड करेंगे यह से निकाल के तो दोस्तों इसी तरीके से आप प्रैक्टिकली सीखना चाहते हैं तो आप इंस्टेटी जॉण कर सकते हैं मोबाइल लेप्टप कंप्पीटर चिप लेवल ट्रैनिंग दी जाती है ओनलाइन अफ्लाइन दौना तरीके से केबल नगाम दी दोस्तों अभी इनका कोर्स जो चल रहा है यहां पर अभी कंप्लीट नहीं है अभी सीख रहे हैं तो इसी तरीके से ट्रैनिंग दी जाती है थोड़ा सा फ्लेक्स लगाएंगे यहां पर जो है और यहां पर आइरेन से थोड़ा थोड़ा करेंगे इसको इसकी लास्ट की और पिलस माइनस की जुपिने है तो लोगी ठीक है अभी से क्लीन कर आप पेट्रोल से इसमें चारदल लगा हूं पापिस एक पार पीटर से चेक करो बुल्टेज क्या मिल रहा है एक पर ग्रांड करो कहीं भी आया बुल्टेज देखिए देखिए दोस्तों यहां पर बैटरी के प्लस पर देखिए आपको दिखाते हैं बैटरी के प्लस पर जो है कि 4.1 बोल्टेज हमर आ चुका है ठीक है बुलको लोग क्या है अब इसकी जो प्रोब है जहां बैटरी कनेक्टर पर टच होगा वहाँ पर चेक करो कि इसन किराओं इसमें दिखाहूं यहां बैटरी टर्च होगि रहा तो यह दो फॉल्ट था आपका ठीक हो गया को इसमीं ठीक हो गई है तो इसमें फॉल्ट क्या था बता हो जा रहा है इसमें फॉल्ट था ये जैक की पिने जो है साही नहीं लग रही थी हाँ बता हो बाप इस एक पार इसमें फॉल्ट क्या था इसमें फॉल्ट था ये जैक है ना इसकी ये पिन प्रिंटों से चुपकरी रही थी ह और इसके प्रॉपर बोल्तेज पहुंच चुके ठीक है इसमें पिलट माइनिस दौनों ही प्रेंट आलके हल्के सुल्ड थें जो कि कर्एंट कौ बोहड करेंडर लेकेज कर रहे तें बेटी किनेक्टर पे प्रॉपर बोल्टेज नहीं जा रहा था यही फॉल्ट था ना इसमें चलिए अब यह तो हो गया है ठीक है